This module is related to the globalization, cooperation and supranationalism, where we are discussing about international interdependence and the debt problem. Debt problem में एक कॉन्टेक्स्ट हमारा क्लियर हो गया कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं वो इसलिए डेट क्राइसिस में चली जाती हैं या डेट की वजह से क्राइसिस की सिचुएशन में आ जाती हैं कि वो कुछ एडजस्टमेंट नहीं कर पाती। अब उसमें कुछ इंटरनल फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं और कुछ एक्सटर्नल फैक्टर हैं। अब यही इन फैक्टर्स को अगर हम फर्दर डिटेल में देखें तो सबसे पहले हमें बैंक्स के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, because banks are playing vital role here in terms of providing the credits to the different kind of countries of the world, जिसमें खास तौर पे डेवलपिंग कंट्रीज जो है उनका कॉन्टेक्स्ट बहुत ज़्यादा है क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा डेट की ज़रूरत होती है। अब बैंक्स को क्या होता है, एक तरफ तो उनके पास फ्रीडम है कि जैसे जैसे ग्लोबलाइजेशन हो रही है उनका फ्रीडम बढ़ता जाता है क्योंकि वो एक कोग्लोमरेट्स की शक्ल में, एक लार्ज ओलिगोपली की शक्ल में डेवलप होते जाते हैं। अब उनमें एक ईगरनेस होती है टू एक्सपेंड देयर बिजनेस, इसलिए वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम क्रेडिट इशू करें डिफरेंट कंट्रीज को, जिस जिसको ज़रूरत है उसको हम क्रेडिट देते जाएं। फिर दूसरी चीज़ यह है कि failing to assess risk realistically, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि जिस वक्त आ बैंक्स ने लोन इशू करना है उसको एवेल्युएट करना है रिस्क को कि कितना रिस्क अटैच है इस पर्टिकुलर कंट्री के साथ, इस पर्टिकुलर कंपनी के साथ, इस पर्टिकुलर बिजनेस के साथ जिसके लिए हम ये क्रेडिट इशू कर रहे हैं। अगर वो रियलिस्टिक अप्रोच के साथ या रियलिस्टिक रिस्क को मेजर नहीं कर पाते तो वो अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं रिस्क को। डेफिनेटली ओवर एस्टिमेट करने के भी चांसेस होते हैं, लेकिन ओवर एस्टिमेट तब भी है जब रिटर्न एक्स्ट्रा अवेलेबल हो, वरना वो अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं। जो अंडर एस्टिमेट करते हैं तो इसका मतलब वो ज्यादा रिस्की सिचुएशन में चले जाते हैं और जो इंटरेस्ट रेट वो चार्ज कर रहे होते हैं, जो कि रिफ्लेक्शन होता है एक किस्म का, आ, एक तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कवर करता है और दूसरा किसी हद तक रिस्क को कवर करता है, तो वो लेस देन रिस्क हो जाता है। तो उस पोटेंशियल रिस्क से लो होने की वजह से उसको अवेल करना आसान हो जाता है। यानी बैंक्स जो है वो लोन लो टर्म्स के ऊपर दे रहे हैं और जो यूजर है उसको यूज कर रहा है हाई रिस्की इन्वेस्टमेंट में। तो यहाँ पे जो अल्टीमेट यूज है या अल्टीमेट लोकेशन है कि कहाँ पे वो यूज हो रहा है और किस पर्पज में वो लोन यूज हो रहा है, वो आइडेंटिफाइड नहीं होता। वो बैंक्स को नहीं पता होता कि हमारा लोन कहाँ यूज हुआ है, किस पर्पज के लिए यूज हुआ है और क्या वो वाकई प्रोडक्टिवली यूज हुआ है कि वो वापस हो सकता है, कहीं वो किसी किस्म का बैड डेट तो नहीं बनने वाला। अब यहाँ पे जो मेजर एरर्स हैं जो कमिट हुए वो एक इम्प्रूडेंस और मिसजजमेंट की बेसिस पे एक्चुअली, क्योंकि अगर आप प्रूडेंटली चलेंगे तो डेफिनेटली कम से कम एरर करेंगे, या अगर आप जजमेंट करेक्ट रखेंगे तो एरर्स के चांसेस कम है, लेकिन जब इम्प्रूडेंस चलेंगे और मिसजजमेंट करेंगे तो फिर एरर्स तो होंगे। पहली चीज थी ओलिगोपोलिस्टिक कंपटीशन जो एग्जिस्ट कर रहा है इकोनॉमीज में, वर्ल्ड इकोनॉमी में। अब उनका पर्पज क्या होता है, वो अपने रिटर्न्स को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं और रिस्क को मिनिमाइज रखना चाहते हैं। ठीक है, इस सेटअप के साथ ओलिगोपलिस्टिक किस्म की या ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशन जो कि बेसिकली ओलिगोपलिक फ्रेमवर्क में काम करती हैं, वो एक्सपेंड अपना फंक्शन करती हैं इकोनॉमीज में और वो क्रेडिट भी बोरो करती हैं इनसे। दूसरा जो है इकोनॉमीज ऑफ स्केल है कि इकोनॉमी ऑफ स्केल जो है वो क्योंकि हर कंट्री चाहता है और हर कंपनी चाहती है कि हम ह्यूज इकोनॉमीज ऑफ स्केल को एंजॉय करें, यानी मिनिमम पॉसिबल एवरेज कॉस्ट के साथ मैक्सिमम आउटपुट प्रोड्यूस करें ताकि हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो जाए। तो वो ग्रोथ को मैक्सिमाइज करने के लिए, अपने साइज को मैक्सिमाइज करने के लिए और मार्केट शेयर को मैक्सिमाइज करने के लिए उस इकोनॉमीज ऑफ स्केल पे जाना चाहती है। हर कंट्री करना चाहती है, कंपनी करना चाहती है या बिजनेस करना चाहता है, उसका पर्पज ये है कि प्रॉफिट को मैक्सिमाइज किया जाए। अब यहाँ पे क्या होता है कि बैंक्स क्या करते हैं, वो जब देखते हैं कि किस तरह लोग चल रहे हैं, किस मूड के साथ लोग चल रहे हैं, वो उस मूड के साथ चलना शुरू हो जाते हैं। इसलिए वो हर्ड बिहेवियर को फॉलो करते हैं। वो ये नहीं देखते कि कोई चीज़ प्रूडेंट है, यानी इस वक्त लोग जो है प्रूडेंट डिसीजन नहीं कर रहे। फॉर एग्जाम्पल एक छोटी सी एग्जाम्पल दूं कि अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बाइंग की जा रहे हैं, तो वो लोन बैंक से मांगते हैं, तो बैंक को पता है कि ये बाइंग करनी इस वक्त ठीक नहीं है, लेकिन चूंकि एक हर्ड बिहेवियर है तो वो उसको लोन दे देगा कि ठीक है हमें इनके साथ ही चलना है। तो this is the same thing applies कि वो बाद में उनको लॉस हो जाएगा, लेकिन चूंकि उन्होंने बैंक के साथ तो कंप्रोमाइज किया होता है, पेमेंट करनी करनी है, तो इसलिए बैंक को लॉस नहीं होता, लेकिन चीज ये है कि वो हर्ड के साथ मूव करें। फिर दूसरी चीज जो है, इसलिए हर्ड के साथ मूव करने में क्या है, बैंक सेफ हो गया, बैंक को प्रॉब्लम नहीं है। स्प्रेड ऑफ सिंडिकेटेड लैंडिंग्स, जो सिंडिकेटेड लैंडिंग्स है ये ग्रुप में लैंडिंग हो जाती है कि बैंक्स जो है या तो वो अपनी इंश्योरेंस और री इंश्योरेंस करा लेते हैं अपने जितने लोन इशू करते हैं, तो वो जो रिस्क लॉस रिस्क ऑफ लॉस होता है या डैमेज होता है वो डाइल्यूट हो जाता है, वो पूरा फुली बैंक के ऊपर नहीं आता बल्कि पार्शली आता है, इसलिए बैंक उसको बियर कर लेता है, क्योंकि दूसरी जिनके साथ इंश्योरेंस री इंश्योरेंस कंपनीज की होती हैं वो उसको सपोर्ट करती हैं। या वो फिर syndicates different group of banks होती हैं या बड़े बड़े बैंक्स होते हैं वो मिल के कंट्रीब्यूट करते हैं और लोन इशू करते हैं, तो इसलिए सिंगल बैंक के ऊपर उसका इतनी लाइबिलिटी या प्रेशर नहीं आता अगर बैड डेट हो जाए या कोई लोन रिटर्न होने में इशू हो। दूसरा जो रेटिंग एजेंसी है वो उनके साथ भी एक प्रॉब्लम है, वो सिस्टमेटिक एरर करना शुरू करती हैं। अब वो सिस्टमेटिक एरर जो है वो फ्रूटफुल नहीं होता, रैंडम एरर हो सकता है, मतलब उनकी वैल्यूएशन जो है regarding different businesses and different countries, क्योंकि उनकी क्रेडिट रेटिंग के बेस के ऊपर डिसीजन करना है बैंक्स ने कि किस कंट्री को कितना लोन देना है, कितने टर्म्स के, किस टर्म्स एंड कंडीशन के साथ देना है। तो अगर तो हाईली रिस्की कंट्री है या हाईली रिस्की बिजनेस है तो डेफिनेटली अगर लोन देना जरूरी है बैंक के लिए तो वो वहां पे टर्म्स एंड कंडीशन भी अकॉर्डिंगली रखेगा, लेकिन अगर लो रिस्क है तो वहां पे वो वाली टर्म्स एंड कंडीशन रखेगा जो हाई रिस्क में होती हैं, मतलब अकॉर्डिंगली वो सेट करता है। अब रेटिंग एजेंसीज जो होती हैं वो थोड़ा सा एक फ्लो में चली जाती हैं एक डिफरेंट किस्म के, वो एक फिक्स टर्म्स ऑफ हर कंट्री का जो एक सेटअप बना हुआ है ना, क्लासिफिकेशन बनी हुई है, उसके लिए वो फिक्स कर देती हैं अपने सिचुएशंस जो हैं, क्रेडिट रेटिंग को फिक्स कर देती हैं। और बैंक जो है वो पूरी तरह वैल्यूएट नहीं कर पाते कि ये पर्टिकुलर कंट्री जो है इसका रिस्क ऑफ डिफॉल्ट ज्यादा है या कम है, वो जज नहीं कर सकते। अगर आप इस टेबल को देखेंगे तो यहां से आपको थोड़ी सी जजमेंट हो सकती है कि किस तरह जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं वो सिस्टमेटिक एरर में चली जाती हैं। अब वो क्या कर रही हैं कि वो उन्होंने क्लासिफाइड किया हुआ है डिफरेंट ग्रुप ऑफ कंट्रीज को, उनके लिए वो सेम रेटिंग दी जा रही है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम अराइज कर जाता है। अब अगर आप देखें ये वाला टेबल है 8.3, इस 8.3 टेबल में आप देखेंगे कि ग्रॉस इंटरेस्ट पेमेंट जो है वो यहाँ पे फिक्स है, ठीक है, और ग्रॉस इंटरेस्ट पेमेंट जो है वो क्या हो रही है, वो इंक्रीज करती जा रही है ओवर द टाइम. ये आप देखें यहाँ पे खासतौर पे इस टाइम पीरियड में, और इस टाइम पीरियड में जो आउटस्टैंडिंग डेट है न्यूली इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री का, वो अगर आप देखें तो वो रिलेटिवली कम हुआ है, और लो इनकम कंट्रीज जो हैं उनका भी इसमें कम हुआ है, क्योंकि इस टाइम में इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ती तो इंटरेस्ट पेमेंट का एक प्रेशर आता है डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर और वो रिड्यूस कर देंगे इसको, ठीक है। दूसरी तरफ जो प्राइसेस हैं वो थोड़े थोड़े इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन जो वॉल्यूम है एक्सपोर्ट का उसमें कमी हो रही है, तो ये वॉल्यूम ऑफ एक्सपोर्ट जो है वो कम हो रहा है। अच्छा, एक तरफ तो ये सारे का सारा सिचुएशन चल रही होती है कि जो प्रेशर है बैंक्स की तरफ से इंटरेस्ट फॉर्म में वो बढ़ता जा रहा है और लो इनकम कंट्रीज जो हैं उनकी ट्रेड के ऊपर भी इफेक्ट आ रहा है। एक तरफ तो ये सिचुएशन है, और दूसरी सिचुएशन जो है अगर हम देखें terms of average credit rating, जो रेटिंग में सिस्टमेटिक एरर होता है, तो ये आप देखेंगे कि ओवरऑल कंट्रीज का सिस्टमेटिक रेटिंग जो है वो मेंशन कर दी है, ये अपनी परसेंटेज में शो हो रही है। लेकिन यहाँ पे हम जो डिफरेंस लेंगे वो लेंगे लो इनकम कंट्रीज का, जो कि यहाँ पे इन्होंने 40 ली हुई है, और उसके बाद हम जो इंडस्ट्रियल कंट्रीज है उनका, तो आप देखें इंडस्ट्रियल कंट्रीज की ओवरऑल रेटिंग जो है वो सेवेंटीज में जा रही है, 79, 78%, 78, 77, 76, मार्जिनली कम हो रही है। लेकिन लो इनकम कंट्रीज की भी लो हो रही है, लेकिन कंसिस्टेंटली वो एक ही स्लॉट में आ रही है, 40 या 38, 38, 37 या 30s में आ रही है। तो अगर अब इसी तरह इसको कंपेयर करें सेंट्रली प्लान के साथ, तो इनकी वे 50s में आ रही है और 40s, इनकी वेरिएशन एग्जिस्ट करती है जो सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमीज है। ओपेक जो है, ओपेक वालों की 50s में तकरीबन 50s में थोड़ी सी वेरिएशन के साथ एग्जिस्ट कर रही है। न्यूली इंडस्ट्रियलाइज की 60s में फिक्स हुई है तकरीबन। तो इसका मतलब है कि क्रेडिट रेटिंग कंट्रीज को जिस वक्त वो एक पर्टिकुलर ईयर में क्रेडिट रेटिंग उठाती हैं, जैसे 1980s में अगर वो कहते हैं कि हम किस तरह लोन इशू करें, तो ये लो इनकम कंट्रीज की क्रेडिट रेटिंग सबसे लो है, उसके बाद इंडस्ट्रियल इकोनॉमीज की सबसे हाई है। और अगर आप एवरेज देखें जो वर्ल्ड एवरेज है तो उससे बहुत ज़्यादा डेविएशन है लो इनकम कंट्रीज की। तो इसकी बेसिस के ऊपर, जबकि दूसरी कंट्रीज की डेविएशन बहुत कम है, तो वो क्या प्रेफर करेंगी, न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज को देंगी, ओपेक को देंगी, सेंट्रलाइज प्लान कंट्रीज को देंगी। लो इनकम कंट्रीज को अगर देंगी तो क्या करेंगी, हाई इंटरेस्ट रेट के ऊपर देंगी, वो ज्यादा इंपोज करेंगी कंडीशंस और रिस्ट्रिक्शंस। तो ये जो एक प्रॉब्लम है due to the credit rating agencies, ये एग्जिस्ट करता है। अब इस चीज को कवर करना जरूरी होता है और ये चीज एक लाइबिलिटी क्रिएट करता है। अब सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि जो बैंक्स हैं उनमें एक एक्सुबरेंस है और डिसोरिएंटेशन भी है। एक तरफ तो क्या करते हैं कि जिस वक्त वो बहुत ज्यादा लोन इशू करते हैं across the board different countries को या डिफरेंट कंपनीज को, तो उनकी इंटरमीडिएशन पावर बढ़ जाती है। बैंक क्या है, एक इंटरमीडिएरी है जो एक इंटरमीडिएरी का रोल प्ले करता है, तो इसी तरह वो एक ग्लोबल इंटरमीडिएरी का रोल प्ले करना शुरू हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे वो एक तरफ तो क्रेडिट क्रिएशन करते हैं ग्लोबल स्केल के ऊपर, न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंपनीज कंट्रीज को देंगे, यूरोपीय यूनियन को देंगे, तो बहुत ज्यादा क्रेडिट जो है प्रोवाइड करते हैं। दूसरी तरफ थोड़ी सी बैंक में ग्रीड भी होती है। अब ये ग्रीड क्या होती है कि हाई इंटरेस्ट रेट वो चार्ज करते हैं स्टेगनेंट इंडस्ट्रियल कंट्री से, और हाई रिटर्न जनरेट करते हैं वो इन्वेस्टमेंट करके न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज में। अब हो क्या रहा है कि न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज में इन्वेस्टमेंट का स्कोप बढ़ रहा है, वहां पे रिटर्न्स ओवर इन्वेस्टमेंट हाई है, तो वहां पे वो क्रेडिट मूव कर देते हैं। दूसरी तरफ इंडस्ट्रियल कंट्रीज चूंकि स्टेगनेंट है, वहां पे बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं है, जो हैं वो कंटिन्यू है, तो वहां पे वो हाई इंटरेस्ट के ऊपर लोन या क्रेडिट इशू करते हैं। तो ये दोनों तरफ से उनको बेनिफिट हो जाता है कि न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज को या पुअर इकोनॉमीज को या डेवलपिंग कंट्रीज को वो लोन इशू करके ज्यादा इन्वेस्टमेंट से रिटर्न जनरेट कर लेते हैं, जबकि डेवलप कंट्रीज को अगर वो स्टैगनेंट हो तो वहां पर हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करके वो रिटर्न जनरेट कर लेते हैं। अब बैंक की स्ट्रेटेजीज जो होती है ना, उसमें भी कुछ फ्लॉ होती हैं कि इंटरनेशनल इंटरडिपेंडेंस एग्जिस्ट कर रही है और जो कि फर्दर प्रोपेल करती है क्राइसिस को। जो इंटरनेशनल डिपेंडेंस है वो उस चीज को पूरी तरह रियलाइज नहीं कर पाते। वो ये समझते हैं कि कंट्रीज आइसोलेशन में कर रही हैं, इसलिए एक कंट्री में अगर जैसे न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्री में इन्वेस्टमेंट हो रही है और इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज स्टेगनेंट है तो ये ऐसे ही रहेंगे। जबकि होता क्या है, इंडस्ट्रियलाइज इंडस्ट्रियल कंट्री स्टेगनेंट है या डेवलप कंट्री स्टेगनेंट है तो उसका इंपैक्ट न्यूली इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज के ऊपर भी आएगा या डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर भी आएगा, और वो भी स्लो हो जाएगी उनकी ग्रोथ, उनकी ग्रोथ स्लो हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएंगे। दूसरी तरफ जो ए, वो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन खासतौर पे वो कहते हैं जी no cause to no cause of alarm, कि कोई अलार्म देने के लिए हमें कोई रीजन नहीं है कि हम अलार्म बजाएं खतरे का या इंडिकेट करें कि कोई खतरा है। तो ये आईएमएफ या वर्ल्ड बैंक जो है ना वो कहते हैं वो सिचुएशन नहीं है, जो यानी वो सिचुएशन का वेट करें कंट्रीज या कंपनीज या बिजनेसेस के जी पहले अलार्म बजेगा, कोई बड़ा इंस्टीट्यूशन हमें बताएगा कि कोई प्रॉब्लम आने वाली है तो फिर हम अपने आप को कंट्रोल करेंगे, जबकि ऐसा सिचुएशन आती नहीं है। क्राइसिस आ जाता है और वो वेट नहीं करता कि पहले आप अलार्म कर रहे हैं उसको कि नहीं। अब यहाँ पर जरूरी हो जाता है कि सेंट्रल बैंक जो है ना वो कम से कम वार्न करे कि एक्टिविटी लॉस हो रहा है, यानी प्रोडक्शन कम होती जा रही है या एम्प्लॉयमेंट स्क्वीज करती जा रही है, इकोनॉमी जो है वो डिप्रेशन या स्लम्प की तरफ जा रही है, तो ये इंडिकेशन जानी चाहिए फाइनेंशियल सेक्टर को, ताकि फाइनेंशियल सेक्टर जो है वो एक्सेसिवली क्रेडिट इशू ना करे जो कि लेटर ऑन लाइबिलिटी बन जाएगा।
ये जो false sense of security actually develop हो जाता है, ये चीज़ ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाती है बैंकिंग सेक्टर के लिए। वो क्योंकि unprecedented increase in prosperity after World War Two जो है उसने एक गारंटी दे दी, एब्सेंस ऑफ डिफॉल्ट, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफॉल्ट नहीं हुए बैंकिंग सिस्टम में, सिंडिकेट लोन्स, इसने भी एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी दे दी, floating interest rate, interest rate में फ्लोटिंग की वजह से भी एक सिक्योरिटी मिल गई, और फाइनेंशियल इनोवेशन, डिफरेंट किस्म की फाइनेंशियल इनोवेशन थी, उसकी वजह से बैंक्स ने अपने आप को बड़ा सिक्योर फील करना शुरू कर दिया। इन चीज़ों ने बैंकिंग सिस्टम को ज़्यादा डिसओरिएंट कर दिया इन टर्म्स ऑफ के पहले वो जो सारी रिक्वायरमेंट देखते थे वो कम होनी शुरू हो गई और वो इन सेफ्टी नेट्स की वजह से ज़्यादा इजी लोन इशू करना शुरू हो गए। तो इस चीज़ ने मजीद बर्डन क्रिएट कर दिया डेवलपिंग कंट्रीज के लिए डेट क्राइसिस की फॉर्म में।